हेलो, नमस्ते, आदाब। मैं पायल फिर आई हूँ आपके लिए चटपटी और मसालेदार गॉसिप्स लेकर। जी हाँ, टेलीविज़न की दुनिया है ही इतनी रंगीन कि इसकी गॉसिप सुनकर आपको मज़ा आ जाएगा। और मैं दूंगी आपको ज़्यादा से ज़्यादा न्यूज़ बहुत ही कम समय में। सो अपनी कुर्सियों की पेटी बांध लीजिए और चलिए हमारे साथ टीवी की रंगीन दुनिया के सफ़र पे। तो पहले बताती हूँ आपको आज की हेडलाइंस। बिग बॉस 14 के नए प्रोमो में सलमान के साथ नजर आई हिना खान, सिद्धार्थ शुक्ला और गौहर खान। टोपी बहू बन अब पंखे में घुसे सुनील ग्रोवर, बनाया सभी को हवा देने का प्लान। कसौटी जिंदगी के हुआ खत्म। कमौलिका आमना शरीफ ने पार्थ समथान और करिश्मा तन्ना संग की पार्टी। दीपिका कक्कड़ और शोएब इब्राहिम परिवार के साथ छुट्टियां मनाने लोनावला पहुंचे, वहां से शेयर की अपनी तस्वीरें। पायल घोष के बाद यौन शोषण पर सपना भवनानी ने किया खुलासा, महिला आयोग से मांगी मदद। टीवी का सबसे विवादित रियलिटी शो बिग बॉस 14 जल्द ही दर्शकों को एंटरटेन करने आ रहा है। इस शो की शुरुआत 3 अक्टूबर से कलर्स चैनल पर होने वाली है। अब ऐसे में बिग बॉस 14 का नया प्रोमो वीडियो सामने आया है, जिसमें शो के एक्स कंटेस्टेंट सिद्धार्थ शुक्ला, हिना खान और गौहर खान नजर आ रहे हैं। ये तो हम सभी जानते हैं 3 अक्टूबर को बिग बॉस 14 का धमाकेदार प्रीमियर होने वाला है। फैंस को भी इस शो का बेसब्री से इंतजार है। प्रीमियर वाले दिन सुपरस्टार सलमान खान शो के सभी कंटेस्टेंट से दर्शकों को मिलवाएंगे। फिर बात करते हैं टीवी एक्ट्रेस आकांक्षा पुरी की। जी हाँ, टीवी एक्ट्रेस आकांक्षा पुरी के पिता की हुई ब्रेन सर्जरी। एक्ट्रेस ने खुद सोशल मीडिया पर इसकी जानकारी दी। साथ ही कहा कि उनके पिता की हालत में अब सुधार है और वे ठीक हो रहे हैं। विघ्नहर्ता गणेश फेम एक्ट्रेस आकांक्षा पुरी का परिवार इन दिनों चिंता और परेशानियों से जूझ रहा है। उनके पिता की ब्रेन सर्जरी हुई है और वे अस्पताल में भर्ती है। आकांक्षा ने बताया कि उनके पिता को स्ट्रोक आया था, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाना पड़ा। आकांक्षा इन दिनों अपने पिता के साथ इंदौर में ही अपने होम टाउन में है। सुनील ग्रोवर ने अब टोपी बहू के रूप में ऐसा कारनामा किया कि आप भी देखते हंसते हंसते लोट-पोट हो जाएंगे। घर वालों को हवा देने के लिए टोपी बहू ने खुद ही अपना सिर पंखे में घुसा लिया है। कुछ वक्त पहले साथ निभाना साथिया के कोकिला बेन, गोपी बहू और राशि बेन जैसे किरदार वायरल होने के बाद सुनील ग्रोवर ने अपने शो में गोपी बहू की तर्ज पर टोपी बहू का किरदार अपने comedy show gangs of Filmistan में इंट्रोड्यूस किया है।
साथ निभाना साथिया की पॉपुलैरिटी को देखते हुए इसका दूसरा सीज़न भी वापसी कर रहा है। बताया जा रहा है कि ये रिश्ते हैं प्यार के टीवी शो का रिप्लेस करेगा ये शो। सितंबर 18 को कसौटी ज़िंदगी शो का आखिरी एपिसोड शूट किया गया, जिसे 3 अक्टूबर को टेलीकास्ट किया जाएगा। इस मौके पर जहां फैंस दुखी है तो वहीं सभी कलाकार मायूस हो गए। कसौटी ज़िंदगी के में कमोलिका का रोल प्ले करने वाली आमना शरीफ ने इस मौके पर हाल ही अपने घर में एक पार्टी रखी, जिसमें उन्होंने दोस्तों के साथ साथ को स्टार्स को भी इनवाइट किया। पार्टी में पहुंचे पार्थ समतान और उदय। उदय ने शो में आमना के ससुर का रोल प्ले किया है। अब बात करते हैं टीवी के पॉपुलर कपल में शामिल दीपिका कक्कड़ और शोएब इब्राहिम की। जी हाँ, अपनी बिजी लाइफस्टाइल से कुछ वक्त निकाल लोनावला छुट्टियां मनाने पहुंच चुके हैं वे। दीपिका और शोएब की ये फेवरेट लोकेशन है और यहाँ पहुंचकर वे खुशी से फूले नहीं समाये। बता दें कि दीपिका मुंबई में पति शोएब और सास ससुर के साथ रह रही है। लॉकडाउन में अपने वीडियो से एंटरटेन करने वाली दीपिका ने अपनी इस वेकेशन की कुछ तस्वीरें इंस्टाग्राम पर शेयर की है, जिनमें वह बारिश का लुत्फ उठाती नजर आ रही है। दीपिका ने लॉकडाउन में के दिनों में यूट्यूब चैनल पर ढेर सारे वीडियोस पोस्ट किए और बताया जा रहा है कि शोएब ने भी हाल ही में अपना यूट्यूब चैनल खोला है। फिर बात करते हैं पायल घोष के बाद अब सपना भवनानी ने भी खुलासा किया है कि उनका भी यौन शोषण किया गया है और जिस शख्स ने ऐसा किया उसकी शोषण के मामले में हिस्ट्री रही है। अब सपना उस शख्स के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाएंगी। हाल ही एक्ट्रेस पायल घोष द्वारा निर्देशक अनुराग कश्यप पर सेक्सुअल हेरेसमेंट का आरोप लगाने के बाद बिग बॉस 6 फेम सपना भवनानी भी सामने आ गई है। सेलिब्रिटी स्टाइलिश अपने साथ घटी एक यौन शोषण की घटना के खिलाफ आवाज़ उठाने का फैसला कर रही है। आमतौर पर जब कोई फैंस अपने फेवरेट स्टार से मिलता है तो उनका ऑटोग्राफ लेता है, फोटो या सेल्फी खिंचवाता है। लेकिन हप्पू की उल्टन पलटन फेम एक्ट्रेस जहारा सेठजीवाल के साथ तो कुछ ऐसा हुआ कि लोग उन्हें ही घूर कर देखने लगे और एक फैन ठहाके मार मार कर हंसने लगा। उसको देख पागलों की तरह हंसने लगा और कहा कि उन्हें देखकर उन्हें राजपाल यादव वाला चेहरा याद आ गया है। तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलूंगी आपके साथ ऐसी ही धमाकेदार और दिलचस्प कहानियों और टेलीविज़न की दुनिया की दिलचस्प बातों के साथ। तब तक के लिए मैं लेती हूँ अलविदा और आपको सिर्फ इतना करना है, मेरे चैनल Telly Mirch Masala को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना है।